Hey beauties, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो जैसे कि ऑलरेडी आप लोगों ने टाइटल में पढ़ लिया होगा, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं टैनिंग से रिलेटेड। You know tanning जो समर में है कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। कुछ दिनों पहले मैंने यहाँ पे सनस्क्रीन का वीडियो भी शेयर किया था एंड उससे भी आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा आइडिया लग गया होगा कि सनस्क्रीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है समर में। और ऑफ कोर्स अगर आपको टैनिंग से बचना है तो तो सनस्क्रीन इज़ मस्ट, बट बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी टैनिंग हो चुकी है तो वो क्या करें, पहले अपनी हम पिछली वाली टैनिंग को तो दूर करें, उसके बाद हम सनस्क्रीन अप्लाई करेंगे ना। तो आज के वीडियो में मैं उसी से रिलेटेड एक बहुत ही अच्छा डीआईवाई लेके आई हूँ जो कि आपकी कितनी भी पुरानी टैनिंग हो सबको एकदम आराम से रिमूव कर देगा। आपकी स्किन फिर से उसी तरीके से ग्लो करेगी जैसे कि एक बच्चे की स्किन करती है। तो फिर चलिए बिना लेट के इस डीआईवाई को देख लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।
ओके ब्यूटीज़, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको इस डीआईवाई फेस पैक को बनाने के लिए हाफ टोमेटो चाहिए। टोमेटो में होता है नेचुरल ब्लीचिंग एजेंट जो कि आपके सन टैन को रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। So here you can see मैंने हाफ रेड टोमेटो ले लिया है एंड इसको मैं यहाँ पे ग्रेटर की हेल्प से अच्छे से ग्रेट कर दूँगी। आप चाहे तो इसको मिक्सर में पीस भी सकते हैं, बट ग्रेट किया हुआ आई थिंक ज़्यादा सही रहता है, मुझे ईजी भी पड़ता है। तो मैं यहाँ पे हाफ टोमेटो को अच्छे से ग्रेट कर लेती हूँ एंड उसके पल्प को अच्छे से यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने क्लीन कर लिया है ग्रेटर से, सो that ये पूरा पल्प मैं यूज़ करूँ। इसको आपको छानने वानने की ज़रूरत नहीं है, आपको एज इट इज़ ऐसे ही यूज़ करना है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको ले लेना है one spoon rice flour, G S चावल का आटा। ये भी काफ़ी सही रहता है आपके फेस से टैन को रिमूव करने के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने हाफ हाफ स्पून करके दो बार यहाँ पे फुल स्पून राइस वाला चावल ले I mean rice वाला आटा ले लिया है। आप चाहे तो इसको घर पे भी बना सकते हैं। राइस को अच्छे से वॉश करके ड्राई करके आप उसको मिक्सर में ग्राइंड करके काफ़ी अच्छा यहाँ पे अपना फेस पैक तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको फेस पैक अपने क्लीन फेस पे यूज़ करना है। जी एस, कभी भी गंदे फेस पे फेस पैक को यूज़ मत करना। फेस को पहले अच्छे से वॉश कर लेना, उसके बाद स्किन में इसको आपको इस तरीके से रब करते हुए, जैसे आप स्क्रबर यूज़ करते हैं सेम उसी तरीके से आपको इसे यूज़ करना है। पूरे हैंड्स पे, पूरे लेग्स पे, जहाँ जहाँ आपको लगता है कि आपको टैनिंग की काफ़ी ज़्यादा समस्या हो गई है और वो टैन जो है बिल्कुल निकलने का नाम नहीं ले रहा है, तो ये फेस पैक मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपके लिए। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से अपनी स्किन पे रब करते हुए पूरे स्किन पे इसको अप्लाई कर लूँगी। स्किन पे इसको अच्छे से आपको अप्लाई करना है एंड जब आप अच्छे से अप्लाई कर लें आपको इसे एज इट इज़ 15 मिनट्स के लिए छोड़ देना है। सेम यही चीज़ मैं मेरे हैंड्स पे भी करूँगी। हैंड्स पे भी मैं इसको स्क्रब करते हुए अप्लाई करूँगी और अगर आपको एल्बोज ज़्यादा ब्लैक है, जो कि काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम होती है, तो बिल्कुल आप इस फेस पैक को अपने एल्बोज पे भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रहता है। तो यहाँ पे 15 मिनट्स में मेरा फेस पैक अच्छे से ड्राई हो गया है। अब मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है and after washing it you can see the result. ये फेस पैक टैन तो रिमूव करता ही है, साथ के साथ आपकी स्किन पे ना एकदम नेचुरल ग्लो क्रिएट करने में भी बहुत हेल्पफुल रहता है। तो बिल्कुल आप इस फेस पैक को घर पे बना सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं एंड यस, वीक में दो बार इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा।
I hope beauties आपको ये DIY tanning removal face pack ज़रूर पसंद आया होगा। इसको आप आराम से घर पे बना सकते हैं, वीक में दो बार यूज़ कर सकते हैं एंड आप इसका रिजल्ट दो से तीन वीक में ही आराम से देख पाएंगे। तो I hope आपको ये वीडियो ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा। मिलते हैं मेरे और भी अमेजिंग वीडियोज़ के साथ। Till then bye bye.